Sonam Wangchuk famous activist, engineer और एजुकेटर फ्रॉम Ladakh, इनको तमाम अवार्ड्स मिल चुके हैं दुनिया भर से, इंक्लूडिंग द प्रेस्टिजियस मैग्सेसे अवार्ड। इन्हीं की out of the box thinking के वजह से इंस्पायर होता है 3 इडियट्स मूवी के phunsukh Wangdu.
Phunsukh Wangdu.
Real life में 3 इडियट्स में सत्य और साइंस की जीत होती है और चतुर के एरोगेंस की होती है हार। लेकिन जहां आप रियल लाइफ की बात करो तो वहां पॉलिटिक्स की अक्सर जीत होती है और सत्य को अक्सर खानी पड़ती है मार। 21 दिनों से फुनसुक वांग, नहीं, आई मीन 21 दिनों से sonam wangchuk भूख हड़ताल पर रहे। Ladakh के खुले आसमान के नीचे जहां तप-, तापमान माइनस फिफ्टीन डिग्री तक पहुंचना कोई आम बात होती है, वहीं उन्होंने अनशन किया, वहीं रात को सोने भी गए। हजारों लद्दाखी भी इस प्रोटेस्ट में शामिल हुए, लेकिन सरकार ने पानी तक नहीं पूछा। एक टाइम पे मोदी सरकार के को बहुत मानने वाले थे Wangchuk. article 370 का इन्होंने स्वागत किया था, Ladakh में नया सवेरा इन्होंने देखा था, बॉयकॉट चाइना की मुहिम में इन्होंने काफी बड़ा समर्थन दिया। लेकिन अब उसी सरकार से भरोसा उठ चुका है sonam wangchuk का। अनशन के दौरान रोज एक वीडियो भी उन्होंने बनाया, देश को बताया कि Ladakh जैसे इको सेंसिटिव जोन को स्पेशल प्रोटेक्शन की जरूरत क्यों है, और बीजेपी ने sixth schedule के तहत यह प्रोटेक्शन देने का वायदा भी किया था, लेकिन उस वायदे को बीजेपी ने कैसे ठुकरा दिया। कुछ तो मजबूरी होगी सरकार की भी। Wangchuk कहते हैं कि यह माइनिंग और इंडस्ट्रियल लॉबी की एक साजिश है। Ladakh को बस अब एक कॉलोनी बना देना है जिसके नेचुरल रिसोर्सेज को खुलेआम फिर लूटना है। लाखों लोगों ने देखा कि कैसे दिन ब दिन वो कमजोर होते रहे। कुछ शहरों में Ladakh के समर्थन में कुछ लोगों ने प्रोटेस्ट भी किया, सिविल सोसाइटी ने अपनी आवाज उठाने की कोशिश की, समर्थन देने की कोशिश की, लेकिन 21 दिन के बाद भी sixth schedule तो दूर की बात है, मोदी जी या कोई भाजपा का नेता उनसे मिलने तक नहीं गया। मानो किसी को घंटा फर्क नहीं पड़ता है, सरकार चुप है। बाय द वे, ये अनशन अभी तक रुका नहीं है, बस पहला 21 दिन का फेज खत्म हुआ है। sonam wangchuk का कहना है कि वो फास्ट अनटू डेथ भी अब करेंगे जब तक सरकार Ladakh को न्याय नहीं देती है। लेकिन सरकार उनकी सुनेगी, ये शायद उनकी गलतफहमी है। 2011 में अन्ना हजारे ने भी अनशन किया था लोकपाल बिल पास करवाने के लिए। देश में सनसनी उस समय मच गई थी। गांधी भक्त Anna on a fast till death. 13 दिन बाद यूपीए सरकार एंटी करप्शन मूवमेंट के जो मेन डिमांड्स थे उनको मान भी चुकी थी और अन्ना हजारे ने अनशन तोड़ दिया। नेशनल टीवी पर इसको ब्रॉडकास्ट भी किया। तब हर मीडिया चैनल ने इस पूरे प्रोटेस्ट को कवर किया, दिन रात प्रोटेस्ट किया, लोग सड़कों पर उतरे, सरकार की एक ईंट से ईंट बजा दी। वो अलग बात है कि 2014 के इलेक्शन के बाद अन्ना हजारे मौन व्रत धारण कर लिए, लेकिन फैक्ट तो यही है कि एक टाइम था जब स्टूडेंट से लेकर बुजुर्ग जब वो प्रदर्शन पर उतर आते तो वी एज सिटीजन्स हमें फर्क पड़ता, सरकार कुछ ना कुछ तो सुनती, कोई ना कोई नतीजा तो निकलता।
आज मेन स्ट्रीम मीडिया ने Ladakh को इतने बड़े जो प्रोटेस्ट हुआ है वहां उसको पूरी तरीके से ब्लैकआउट कर दिया। तब नेता जाकर प्रोटेस्टर्स से कम से कम बात करते थे, वो टाइम था। अब सरकार उन्हें पूरी तरीके से रॉयल इग्नोर मारती है और रवैया तो ऐसा है कि भैया देखो तुम मरो तो मरो, हमें फर्क नहीं पड़ता है, और अगर दिल्ली की तरफ कूच करने की कोशिश की तब हमें फर्क भी पड़ेगा और तब हम, हम तुम्हें ही मार डालेंगे। वैसे Manipur में करीबन 200 लोग के करीबन की जान चली गई है पिछले कुछ महीनों में। स्टेट पिछले मई के महीने से जल रहा है और अभी भी हालात खराब के खराब हैं। क्या आपने मेन स्ट्रीम मीडिया में या सरकार को इस पर कोई सीरियस डिस्कशन करते हुए देखा है? क्या hasdeo में जो प्रोटेस्ट हुआ है उसके बारे में आपने एडमिनिस्ट्रेशन के कुछ बयान या कोई डिबेट सुना है मेन स्ट्रीम मीडिया पर? शायद आपको लग रहा है कि अरे ये छोटे मोटे रीजन्स के कम्युनिटीज हैं, इनके मुद्दे हैं, इनका कोई एजेंडा होगा। ठीक है, बड़े लेवल पर बात कर लेते हैं, नेशनल लेवल पर बात कर लेते हैं। एमएसपी की मांग को लेकर किसान दिल्ली आना चाहते थे और देखिए उनके साथ क्या किया गया, उनका स्वागत कैसे किया गया। बैरिकेडिंग से, टीयर गैस से, सोनिक गन से और पेलेट गन से भी उनके ऊपर फायरिंग की गई। और मेन स्ट्रीम मीडिया ने अपना काम कर दिया, उन्हें खालिस्तानी बुला दिया, मैटर खत्म। ओलंपिक विनिंग मेडल रेसलर्स ने महीनों तक प्रोटेस्ट किया बृजभूषण सिंह के खिलाफ, पर मोदी जी ने देश की बेटियों से मिलने तक की जरूरत उनको नहीं महसूस हुई। ये वो देश की बेटियां हैं जिन्होंने हमारे लिए इंटरनेशनल मेडल्स जीते थे और ना ही बृजभूषण सिंह को कुछ होने दिया। वो मेन स्ट्रीम मीडिया जो निर्भया मूवमेंट के दौरान सरकार की ईंट से ईंट बजा रही थी, बेटुक सवाल पूछ रही थी, वही मेन स्ट्रीम मीडिया उल्टा रेसलर्स को ही मोदी विरोधी बुलाकर बृजभूषण को डिफेंड करने लगी। कुछ दिनों में फिर से sonam wangchuk भूख हड़ताल शुरू कर देंगे। अब यह मुमकिन है कि उनकी हालात और भी बिगड़ जाएगी, पर शायद उसके बाद भी सरकार चुप ही रहे, मीडिया भी चुप ही रहे और इन लोगों को एंटी नेशनल, प्रो चाइना घोषित कर दे, चाइनीज एजेंट घोषित कर दे, इस पर भी कोई सरप्राइजिंग बात नहीं रहेगी। पर उससे भी ज्यादा दुख की बात यह है कि शायद हिंदुस्तान की आम जनता को भी ज्यादा फर्क अब नहीं पड़ेगा। इसलिए नहीं कि, आ, जनता जालिम बन चुकी है, पर क्योंकि उसकी सोच को भी चुप करा दिया गया है। जिस देश का जन्म हुआ था अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ प्रोटेस्ट करके, प्रोटेस्ट करके उनके नाक में दम करना, आज आफ्टर 75 इयर्स उसी देश में प्रोटेस्ट, ऑपोजिशन, सवाल पूछना, ये गंदे शब्द बन गए हैं। लोगों ने ये होने दिया है, लोगों ने साथ दिया है इस एजेंडे का।
लेकिन याद रखिए, कल जब आप पर कोई अत्याचार होगा या मेरे पर कोई अत्याचार होगा तो प्रोटेस्ट करने के लिए, सवाल पूछने के लिए, सरकार को कटघरे में खड़ा करने के लिए कोई नहीं होगा। Ladakh जम्मू एंड कश्मीर स्टेट का हिस्सा हुआ करता था, चार एमएलए भेजा करता था स्टेट की असेंबली पर पर Ladakh में हमेशा एक एलियनेशन की फीलिंग रही है कि उनके एरिया को निग्लेक्ट किया जाता था under the joint Jammu and Kashmir regime, जब वो एक पूरा फुल स्टेट हुआ करता था। इसीलिए जब 5 अगस्त 2019 को मोदी सरकार ने article 370 को रिपील करते हुए Ladakh को एक अलग यूनियन टेरिटरी बनाया तो वहां के लोग काफी खुश हुए कि चलो अब हमें अपनी ऑटोनॉमी तो मिल जाएगी। पर हुआ इसका उल्टा, जैसा कि मास्टर स्ट्रोक्स के साथ अक्सर होता है, और खुशी ज्यादा दिन नहीं रही Ladakh में, क्योंकि लोगों को तब पता चला कि Ladakh यूनियन टेरिटरी में इलेक्टेड असेंबली नहीं होगी, यानी पूरी एडमिनिस्ट्रेशन दिल्ली से अनइलेक्टेड ब्यूरोक्रेट्स चलाएंगे, बाबुओं के हाथ कर दिया पूरा Ladakh. article 370 हटने से पहले Ladakh के पास जम्मू एंड कश्मीर के तरह कुछ तो प्रोटेक्शंस होती थी, प्रॉपर्टी, गवर्नमेंट जॉब्स के मामले में स्टेट से बाहर को आकर कोई लोकल परमिशन के बिना वहां प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकता था, माइनिंग कंपनीज बिना परमिशन वहां निवेश नहीं कर सकती थी। लेकिन 370 के हटने के साथ साथ ये प्रोटेक्शंस भी हट गई Ladakh से, और पूरे Ladakh के लोगों में यह डर आ गया कि अब बाहर के लोग आएंगे, या तो अमीर पूंजीपति आएंगे, Ladakh की जमीन खरीद लेंगे या उसको हड़प लेंगे, उनके पीसफुल वे ऑफ लाइफ और कल्चर का नाश हो जाएगा। इसीलिए डिमांड उठी कि आर्टिकल 244 के तहत sixth schedule दिया जाए। ये यूजुअली दी जाती है नॉर्थ ईस्ट के सेंसिटिव रीजन्स में, जहां आदिवासी पॉपुलेशन ज्यादा है, और ऑटोनॉमी की डिमांड भी रखी गई। याद रखिए, Ladakh में भी मेजॉरिटी पॉपुलेशन एसटी है। इस sixth schedule से ऑटोनोमस एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल्स बनाए जा सकते हैं, जिसके पास इनर लाइन परमिट इंप्लीमेंट करने की अथॉरिटी होती है, और वो अपने ही लैंड, फॉरेस्ट, वाटर, एग्रीकल्चर जैसे इश्यूज पर रेगुलेशन कर सकते हैं, उन पर उनकी अथॉरिटी होती है। लॉजिकली देखिए तो बात में क्लियर लॉजिक है। Ladakh एक इको सेंसिटिव जोन है, वहां लोग अपनी कल्चर को मेंटेन करना चाहते हैं और उसकी रक्षा लोगों के हाथ में होनी चाहिए। दिक्कत बस एक आ गई कि अगर ये कर दिया तो माइनिंग कंपनीज को घुसने में प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि उन्हें रोक दिया जाएगा, क्योंकि Ladakh के लोग जानते हैं कि अंधाधुंध डेवलपमेंट की कीमत क्या होती है। ऑलरेडी ग्लोबल वार्मिंग के चलते ड्राउट, फ्लैश फ्लड्स अब ज्यादा कॉमन होने लगे हैं। अनरिस्ट्रिक्टेड टूरिज्म के वजह से इकोसिस्टम पर कितना प्रेशर पड़ता है वो लोग ऑलरेडी Ladakh के देख चुके हैं। उसके ऊपर ग्लेशियर्स, जिससे गंगा और सिंध जैसे नदियों में पानी आता है, वो भी खतरे में है। ये सारी प्रॉब्लम्स अभी दिखने लगी हैं, टेक्स्ट बुक ग्लोबल वार्मिंग वाला इशू नहीं है।
और भाजपा सरकार ये सब जानती है, एटलीस्ट जानती थी, क्योंकि 2019 के पार्लियामेंट इलेक्शंस और 2020 के हिल काउंसिल इलेक्शन से पहले बीजेपी sixth schedule देने का वादा कर चुकी थी। Ladakh के लोगों ने इस वायदे पर विश्वास किया, बीजेपी को जितवा भी दिया, लेकिन वायदे का क्या है निभाना भाई, पॉलिटिक्स है। तो भाई मीटिंग पर मीटिंग होती रही, बातचीत चलती रही, लेकिन एंड में Ladakh के लीडर्स को और उन लोगों को साफ समझा दिया गया कि आपको sixth schedule या ये जो प्रोटेक्शन है ये आपको नहीं मिलने वाला है। अब कुछ तो मजबूरियाँ हो ही होंगी भाई, बड़े भैया पैसे नहीं देंगे तो भाई ये बेवफाई के पीछे जो भी रीजन हो, sonam wangchuk एकदम साफ कहते हैं कि ये मजबूरी माइनिंग और इंडस्ट्रियल लॉबी के वजह से है, जो चाहती है कि Ladakh में भर भर के विकास हो, जिससे Ladakh के लोग खतरे में आ जाएँगे। वही माइनिंग लॉबी जिसने 800 करोड़ से ज्यादा इलेक्टोरल बॉन्ड्स भी दिए हैं सरकार को। sonam wangchuk को लगा कि वो ईमानदारी से एक पीपल्स मूवमेंट करेंगे, वो प्रोटेस्ट करेंगे, वो अनशन करेंगे, सरकार पर डेमोक्रेटिक पॉपुलर प्रेशर डालेंगे, जिससे मीडिया उनको कवर करेगी, ये एक इंपॉर्टेंट नेशनल मुद्दा बनेगा, मोदी जी फिर उनकी बात सुनेंगे, उनको आकर जूस पिलाएँगे और Ladakh को न्याय मिल जाएगा।
Are you comedy me?
अब sonam wangchuk भोले हैं या पॉलिटिक्स नहीं समझते हैं, लेकिन उनकी भी क्या गलती है, वो तो अपने पिताश्री का एग्जाम्पल ले रहे थे। क्योंकि 1986 में जब sonam wangchuk के पिता सोनम वांग्याल ने Ladakh के आदिवासियों के अधिकारों के लिए भूख हड़ताल की थी, तो सोलहवें दिन पर, माने भूख हड़ताल के सोलहवें दिन पर स्वयं इंदिरा गांधी दिल्ली से Ladakh आई, मांगे कबूल की और फ्रूट जूस देकर उनका फास्ट तोड़ा। sonam wangchuk के 21 दिन खत्म हो गए, मोदी जी ने ट्वीट तक नहीं किया। अब बताइए, अब ट्वीट नहीं किया, कुछ सोच के ही नहीं किया हो, या फिर यह समझ लीजिए कि ये New India है, यहाँ पर अब डेमोक्रेसी का दिखावा भी जरूरी नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि Ladakh का protest ना ही पहला है ना ही आखिरी है जिसे ठंडे बस्ते पर डाल दिया गया है। डेमोक्रेसी और डेमोक्रेटिक protest के मामले में अब आप क्रोनोलॉजी समझिए और देखिए हमारा देश कहाँ जा रहा है। पहला कदम पॉलिसी मेकिंग और इंप्लीमेंटेशन के लेवल पर होता है। सरकार कभी-कभी ऐसी पॉलिसी बनाती है जिसका जनता के एस्पिरेशन से कोई लेना देना नहीं होता है। जैसे कि 3 फार्म लॉज ले लीजिए, फॉरेस्ट और माइनिंग रेगुलेशन में अमेंडमेंट ले लीजिए, या Ladakh के ऑटोनॉमी छीन लेने का जो प्रोसेस है, और वो वादा करके निभाती नहीं है सरकार। जैसे कि एमएसपी का वादा ले लीजिए, या इलेक्टोरल बॉन्ड्स जैसा कोई घोटाला हो जाए, या फिर कोई हादसा हो जाए जिसके लिए सरकार की खराब गवर्नेंस वो जिम्मेदार है। जैसे कि Manipur में मिसमैनेजमेंट के वजह से आग लगी, ये बात हम जानते हैं, या बृजभूषण के एक्शंस को पनिश ना करना।
अब देश के नागरिक जब सरकार के ऐसे एक्शन या लैक ऑफ एक्शन या इन एक्शन जिसे कहते हैं उससे त्रस्त हो जाते हैं तो वो अपनी आवाज उठाते हैं और सड़कों पर उतर आते हैं। इसे कहते हैं डेमोक्रेटिक प्रोटेस्ट। ऐसे प्रोटेस्ट डेमोक्रेसी का एक अंग है, एक हिस्सा है। narendra modi, अरुण जेटली, रविशंकर प्रसाद खुद जब स्टूडेंट लीडर्स थे या जब यंग थे तो उन्होंने भी डेमोक्रेटिक प्रोटेस्ट में हिस्सा लिया और वो फिर पॉलिटिक्स में उभरे। पर आज हर स्टेप पर सरकार इस डेमोक्रेटिक राइट का गला घोट रही है। पहला स्टेप है कि डर का माहौल पैदा कर दो। कोई भी प्रोटेस्ट की सोचे तो आईटी सेल की मदद से उसे एंटी नेशनल आंदोलन जीवी घोषित कर दो, धमकाना शुरू कर दो। प्रोटेस्ट के लिए पुलिस परमिशन दे ही मत दो, न रहेगी बांस न बजेगी बांसुरी। या फिर जैसे सीएए प्रोटेस्ट के टाइम पर हुआ, पूरे शहर में सेक्शन 144 लागू कर दो और जब भी अपने डेमोक्रेटिक राइट्स के लिए प्रोटेस्ट अगर कोई करने भी आए, चाहे वो पिद्दी से स्टूडेंट हो या सीनियर प्रोफेसर तक हो, तो उन सबको पुलिस वैन में डालकर उनको ले जाओ जेल। एक दो उमर खालिद जैसे लोगों को लंबे टाइम के लिए अंदर भेज दो ताकि बाकी नागरिक <laughs> अपने घर पे ही चुपचाप बैठे रहे और बोले all is well, all is well, all is well. जानते हैं सिचुएशन क्या है, लेकिन बोल रहे हैं ऑल इज वेल। अरे रियल लाइफ ऐसे ही है। और अगर कोई हादसा हो जाए जिसमें अकस्मात प्रोटेस्ट हो जाए तो जो जर्नलिस्ट इवेंट करने जा रहे हैं उन्हें मत जाने दो। हाथरस में जब 19 साल की दलित बच्ची का गैंगरेप हो जाता है, उसके बाद मर्डर हो जाता है, तो जर्नलिस्ट सिद्दीकी कप्पन को पता नहीं क्यों, आज तक पता नहीं चला है, उसे अरेस्ट कर लो, उसे पिकअप कर लो, यूएपीए लगवा दो और जेल में डाल दो सालों के लिए। अब निर्भया मूवमेंट याद है आपको ना? अब शायद ही ऐसा कोई मूवमेंट हो पाए हमारे देश में, चाहे लोग चाहे भी तब भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि मीडिया पहुंचने से पहले ही बॉडी जला दो, मीडिया वालों को ही अरेस्ट करा दो, मीडिया को ही सेंसर करा दो, तो प्रोटेस्ट कहां का, लोगों की उत्तेजना कैसे पैदा होगी? अगर ये सब के बावजूद भी गलती से बड़े लेवल पर प्रोटेस्ट हो जाता है तो किसी न किसी तरीके से क्लैंप डाउन इन्फोर्स करो। अरे माने इसका मतलब है कि अगर कोई फोर्स भी इस्तेमाल करना है तो उसको करो। Manipur कितना भी जले, वहां के लोग कितना भी पीस प्रोटेस्ट मार्च लगा दे, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। और सोशल मीडिया पर अगर कोई भयंकर तरीके से सच्ची बात सामने आने लगे तो ट्विटर, इंस्टाग्राम, सब सोशल मीडिया को एक थप्पड़ मारो जोर से और बोलो कि लाइन पर आ जाओ। फार्मर प्रोटेस्ट के दौरान ना जाने कितने ट्विटर अकाउंट्स को सस्पेंड कर दिया गया क्योंकि वो थोड़ा ज्यादा ही सच बोलने लगे। और अब तो ट्विटर छोड़ो, international media, international media channels को अब वहां के वीडियोस डिलीट होने लगे हैं। बारी अब सबके आने वाली है धीरे धीरे। कॉर्पोरेट मीडिया तो वैसे में ही सरकार के गोदी और पूंजीपतियों के गोदी में बैठा है, तो वो तो आराम से किसी न्यूज को ब्लैकआउट कर देंगे, तो आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचेगी कैसे?
फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने हसदेव फॉरेस्ट के प्रोटेस्ट के बारे में नहीं सुना है तो आपकी गलती नहीं है। छत्तीसगढ़ में स्थित एक प्रिस्टीन फॉरेस्ट जहां लगातार आदिवासी प्रोटेस्ट चलते आया है, लेकिन उसके बावजूद सेंट्रल गवर्नमेंट ने 2000 हेक्टेयर जंगल अडानी को कोल माइनिंग के लिए दे दिया। जंगल उजड़ रहे हैं। भूपेश सिंह बघेल कांग्रेस स्टेट की सरकार भी उस पर मिली हुई थी, मगर वहां के रहने वाले लगातार अडानी के इस कोल माइनिंग के खिलाफ प्रदर्शन करते आए हैं। सरगुजा डिस्ट्रिक्ट के हरिहरपुर गांव में 750 दिन, जी हां 750 दिन से लगातार सिट इन प्रोटेस्ट चल रहे थे हासदेव जंगल और वहां के रहने वालों को बचाने के लिए। लेकिन कुछ दिन पहले प्रोटेस्टर्स को भगाने के लिए किसी ने प्रोटेस्ट साइट पर ही आग लगा दी, शामियाना को राख कर दिया। न बीजेपी सरकार इस पर कुछ बोलेगी, न कांग्रेस इस पर ज्यादा कुछ बोलेगी। गोदी मीडिया तो वैसे में ही खामोश है, वो तो बिक चुके हैं। चाहे हासदेव के निवासी कितना भी चीख चीख लें, कितना भी दिन प्रोटेस्ट कर ले, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है New India में। तो प्रोटेस्टर्स क्या करें? एक ऑप्शन बचता है उसके पास, भाई बोरिया बिस्तर बांध के दिल्ली चलो, कि तब शायद दिल्ली में बैठी सरकार उनके कानों में कुछ बात जाए और नोएडा में बैठी मीडिया, भाई उनको भी एक्सेस मिल जाएगा कि देखिए ये प्रोटेस्ट आपके सामने है। लेकिन सरकार तो आपको दिल्ली के आसपास भी भटकने नहीं देगी, बॉर्डर पर ही बैरिकेडिंग और ट्रेंचिंग बना देगी, उसी को इंटरनेशनल लाइन ऑफ कंट्रोल बना देगी, ड्रोन से टीयर गैस शेल गिरा देगी आपके ऊपर। आपके फंडामेंटल राइट्स आप अपने पॉकेट पे रखिए, आप पर ड्रोन से हमला होगा, पेलेट गन से हमला होगा। नागरिक भी बोलेगा अरे ये सब क्या प्रोटेस्ट हो रहा है, रास्ता रुक रहा है, हमें ट्रैफिक में फंसना पड़ रहा है, अपने गांव जाओ ना प्रोटेस्ट करो, यहां दिल्ली में प्रोटेस्ट मत करो। तो भैया सिटीजन भी चाहता है कि ये प्रोटेस्ट दिल्ली ना आए, और अगर प्रोटेस्ट बड़ा हो भी जाता है, उसे अटेंशन मिल भी जाता है, तो हर तरीके की कोशिश की जाएगी कि नागरिकों की जो अंदर की सोच है, उनकी जो हमदर्दी है, उसे शांत करो। साइलेंस सिर्फ प्रोटेस्ट को नहीं, सिटीजन की थिंकिंग को भी करना है। किसान आंदोलन इतना बड़ा बन गया कि कॉर्पोरेट गोदी मीडिया उसे इग्नोर नहीं कर पाई, तो वो लग गए पूरे आंदोलन को डीलेजिटिमाइज करने के लिए। डीलेजिटिमाइज कैसे? कि भैया देखो जेएनयू के तरह तुम लोग भी ना, किसान लोग भी ना, तुम लोग भी देश के खिलाफ हो। जो भी सरकार के खिलाफ आवाज उठाए, सुप्रीम लीडर के खिलाफ आवाज उठाए, वो देश के खिलाफ है। किसान आंदोलन में पंजाब से लोग आए तो आंदोलन को खालिस्तानी बुला दिया, कुकी कम्युनिटी को फ्रेम करके आउटसाइड इन्वेडर म्यांमार से बुला दिया, छत्तीसगढ़ उड़ीसा में आदिवासी मूवमेंट हुई तो उन्हें नक्सलाइट बोल दिया, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट प्रोटेस्ट करे जेएनयू के तो उन्हें एंटी नेशनल टुकड़े टुकड़े गैंग बोल दिया, सिविल सोसाइटी और इंटेलेक्चुअल्स आवाज उठाए तो उन्हें आंदोलन जीवी सोरोस फंडेड बोल दिया। और गलती से गलती से किसी मुस्लिम ग्रुप ने मुस्लिम ह्यूमन राइट्स के बारे में सवाल उठा दिया भारत सरकार से और उनके एंटी मुस्लिम पॉलिसीज पर अगर सवाल उठा दिया तो वो तो पाकिस्तानी टेररिस्ट सीधे बन जाएंगे, सीधे यूएपीए लगेगा।
और banerjee हो तो फिर तो <clears throat> ममता के भतीजे हो ही है, या बेटर स्टिल बांग्लादेशी। अच्छा छोड़ो छोटे मोटे लोगों को, ओलंपिक मेडल विनर्स की हालत देखो हमारे देश में, जिनको प्रधानमंत्री खुद देश की बेटी बुला चुके हैं। उन्होंने जब सेक्सुअल हैरेसमेंट के खिलाफ इंसाफ के लिए प्रोटेस्ट किया तो मेन स्ट्रीम मीडिया क्या करती है? मेन स्ट्रीम मीडिया अपने काम पर लग जाती है, उन्हें डिसक्रेडिट करने लगती है, बोलती है कि पूरा मूवमेंट ये नाटक है, ये पॉलिटिक्स है। यहां तक कि एआई से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से डॉक्टर्ड फोटो लगाने की कोशिश करती है। बृजभूषण को बस ओपनली डिफेंड करना है, उसे बचाना है। सोचिए इससे ज्यादा देश की डेमोक्रेसी के लिए शर्मनाक बात क्या हो सकती है कि प्रधानमंत्री सेंगोल पकड़ते हैं, राजा वाली फीलिंग के साथ नए पार्लियामेंट को इनॉग्रेट किया जाता है और बस कुछ ही किलोमीटर दूर जंतर मंतर पर उसी प्रधानमंत्री की पुलिस रेसलर्स को, गोल्ड विनिंग रेसलर्स को रास्ते पर घसीट घसीट के डिटेन करती है। पर क्या हमें यह सब याद रहेगा? क्या रोज गोदी मीडिया, व्हाट्सएप मीडिया, आईटी सेल हमें यह सब भुला देती है? ये रोज का हम जो जहर का सेवन करते हैं, ये क्या एक सोची समझी डीविएशन टैक्टिक है? रोज एक नया एक्सक्यूज मिल जाता है, हिंदू मुस्लिम, अस वर्सेस देम। अभी रिसेंटली हमने जो एपिसोड बनाया कंगना वर्सेस एवरीवन, कि अब कंगना का अपमान हो रहा है। कभी प्रधानमंत्री आकर कहते हैं कि राहुल गांधी ने हिंदू धर्म को खतरे में डाल दिया है, तो पूरा फोकस वहां चले जाता है, मुद्दा गायब हो जाता है। और फिर आप भी सोचते हो कि हां, हमें हमदर्दी नहीं रखनी चाहिए ऐसे लोगों से जो सवाल उठाते हैं। अन्ना हजारे के लिए और निर्भया के लिए तो देश की जनता सड़कों पर उतर आई, पर रेसलर्स के लिए, किसानों के लिए, Manipur, हाथरस, hasdeo, Ladakh, इसके लिए हमारी सहानुभूति कहां चली गई? अरे रास्ता तो छोड़िए, आपने कुछ रिट्वीट भी किया कि नहीं किया? अगर कोई इंडिपेंडेंट सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन अगर कोई मुद्दे की बात करे तो सरकार उसकी फंडिंग रोक दे, जैसे centre for policy research CPR के साथ हाल ही में हुआ। कोई independent media organisation ground report करे, सवाल पूछ ले तो उस पर रेड हो जाते हैं, उन्हें केसेस के अंदर डुबा दिया जाता है। अगर कोई ऑपोजिशन पार्टी बात करना चाहे, अगर सवाल उठाना चाहे तो उसका अकाउंट फ्रीज कर दिया जाता है, नेता को जेल में डाल दिया जाता है। ऑपोजिशन को इलेक्टोरल बॉन्ड्स के महाघोटाले पर न्यूज़पेपर एड्स छापने से रोक दिया जाता है। हर तानाशाही हथकंडे का इस्तेमाल किया जाता है, आंदोलन को कमजोर किया जाता है, आपकी सोच को मार दिया जाता है। इस सब के बावजूद Ladakh में और देश के तमाम इलाकों में प्रोटेस्ट अभी भी जारी है। कोशिश जारी है कि डेमोक्रेटिक प्रेशर डाला जाए सरकार पर, क्योंकि उनके पास और कोई चॉइस भी नहीं है। अगर वो आवाज ना उठाए तो उनके अधिकार तो वैसे में ही मिट जाएंगे। अब sonam wangchuk का क्या है, अब वो कोशिश कर रहे हैं कि Ladakh एक कॉलोनी ना बन जाए, एक माइनिंग आउटपोस्ट ना बन जाए सरकार का। sonam wangchuk को अभी भी भरोसा है कि देश और देश के नेता उनकी बात सुनेंगे, कि देश की जनता ऐसे नेताओं को वोट करेगी जो डेमोक्रेसी की इज्जत करते हैं और Ladakh के साथ इंसाफ होगा।
पर यह सवाल अभी बाकी है कि देश की जनता इन मुद्दों पर वोट देगी या नहीं देगी, या अस वर्सेस देम पर वोट देगी। और अगर अच्छा नेता चुन भी जाए तो क्या वो पावर में आकर नशे में धुत ना हो जाएगा, अपने आप को बेच ना देगा, कॉर्पोरेट से पैसे लेकर अपने प्रिंसिपल्स को कॉम्प्रोमाइज ना कर देगा। मैं ये सारी चीजें आपको एक सेंस ऑफ डिफीट से भी बता रहा हूं कि देखिए हमारा क्या है, हम तो फकीर इंसान है, लैपटॉप उठा के निकल देंगे। लेकिन आपके जो हंड्रेड्स ऑफ मेल्स आते हैं कि मेरा ये दिक्कत है, मेरा ये एग्जाम है, मेरा ये जॉब नहीं मिल रहा है, बहुत कम मेल्स आते हैं जो बात करते हैं देखिए इसका प्रॉब्लम है, देश का प्रॉब्लम है। तो वो सेंस हमें फिर से डेवलप करना पड़ेगा कि देश के बारे में बात करना पड़ेगा, क्योंकि जब देश के बारे में बात करोगे तब आपके प्रॉब्लम्स भी धीरे-धीरे सॉल्व हो जाएंगे। नहीं तो सिर्फ अगर अपना देखोगे तो जब अपने ऊपर मार आएगी तब आपके लिए बोलने के लिए कोई नहीं रहेगा। देशभक्त पर हम ये तो बोल सकते हैं कि जब अपनी बारी आएगी तो शांति से ये बोल सकते थे कि भैया दूसरे के लिए बात तो किया था, कुछ हुआ ना हुआ, कम से कम इतने लालची तो ना थे कि जब अपने पर आई तब सोचा हाय हाय ये क्या हो गया। थोड़ी आंखें खोलिए और देखिए कि प्रोटेस्ट हमारे देश में कैसे मर गया है for ever and ever. R I P, rest in peace.